अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको bade k gost ki biryani की रेसिपी शेयर करूँगी आपके साथ। यहाँ पे देखिए मैंने 250 ग्राम बड़े का गोश्त लिया है। ये बच्चे का गोश्त है जिसे साफ से धो लिया है। इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज डालूँगी रफली चॉप करके, और एक छोटा चम्मच जो है अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें नमक डालिए आप। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके मैं कुकर की ढक्कन लगा देती हूँ। ढक्कन लगा के इसे तकरीबन 15 से 20 मिनट पका लूँगी, ठीक है। 15 से 20 मिनट के बाद जब तक कि सीटी रिलीज़ हो रही है तब तक कि हम मसाला बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया जिसमें थोड़ा तेल डाला है और दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक बारीक काट लिए हैं लंबे लंबे आकार में। इसे जो है हम फ्राई कर लेंगे। ब्राउन कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए प्याज जो है अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। अब थोड़े प्याज को जो है मैं निकाल लेती हूँ और बाकी ये जो बचे हुए प्याज है उसमें हम मसाला बनाएंगे। तो इसमें मैं आलू भी डाल रही हूँ। अभी प्याज को एक साइड में रहने दीजिए तब तक कि हम यहाँ पे आलू फ्राई कर लेते हैं। आलू देखिए फ्राई हो चुकी है अच्छे से। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालूंगी। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। इसे भून लेंगे हम पहले। अदरक लहसुन जब अच्छे तरीके से भून जाए तब हम इसमें अभी डालते हैं पाउडर मसाले। यहाँ पे मैंने एक चम्मच जो है हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। अब मैं इसमें धनिया पाउडर डालूंगी। दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच जो है तीखी लाल मिर्च डालेंगे। इन सारी चीज़ों को डाल के हम जो है इसे भून लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे भी डाल के जो है हम इसे भी साथ में भूनते हैं। यहाँ पे चार हरी मिर्ची ली है जिसे बीच से मैंने कट लगा लिया है। अब इसमें मैं बिरयानी मसाला डालूंगी। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने बिरयानी मसाला डाला है। अब हम इसमें जो है थोड़ा सा आधा चम्मच जो है गरम मसाला पाउडर डाल देते हैं और इन सारी चीज़ों को भी डाल के एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब हम इस हमने जो बॉईल करके रखा था गोश्त, बड़े का गोश्त, वो डालेंगे और साथ ही में हम ये डाल के जो है मसाले के साथ जो है इसे भूनेंगे ताकि हमारे गोश्त भी भुन जाएंगे और हमारे मसाले भी पक जाएंगे। इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर दीजिए। नमक अगर आपको कम लगे, आपने मटन में डाला है तो अभी आप डाल सकते हो इसमें नमक। ये देखिए मटन जो है हमारा गल चुका है, 90% तक गल चुका है। 10% जो बचे हैं वो हम इसे भूनने के टाइम पे इसे पका लेंगे। अब मैं इसमें दही डाल रही हूँ और दही डाल के भी जो है हम इसे मिक्स कर लेंगे।
दही डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद में हम इसमें जो है ढक्कन लगा देंगे। और नमक अगर आपको लगे तो आप डाल दीजिए। मटन में अगर आपने कम डाला है गलने के टाइम पे तो इस स्टेज पे आप डाल सकते हो। मट नमक डाल के हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी ढक्कन लगा के इसे पकने छोड़ देंगे। जब तक कि हमारा मसाला पक रहा है तब तक कि हम राइस बना लेते हैं। तो यहाँ पे एक टोप लिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है, इसमें तीन लौंग डाली है, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाला है, दो तेज़ पत्ते डाले हैं और साथ ही में अभी मैं थोड़ा सा इसमें ज़ीरा डालूँगी। इन सारी चीज़ों को चटकने देते हैं। जब सारी चीज़ें अच्छे से चटक जाए तब हम इसमें पानी डालेंगे और अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालते हैं। नमक डाल दिया। अब जब पानी अच्छे से आपका गर्म हो जाए, बॉईल आने लगे उसमें, तब इसमें हम राइस डालेंगे। तो ये बासमती राइस मैंने धो के इसे आधा घंटा पहले भीगने रख दिया था। वो राइस डालेंगे और हम जो है सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हम जो राइस को है एटी परसेंट तक पका लेंगे। नमक जो है अच्छी तरीके से मिला लीजिए आप राइस में और इसे ढक्कन लगा के इसे जो है हमें पकने छोड़ देंगे। जब तक ये मसाला देखते हैं, मसाला देखिए पानी जो है काफ़ी रिलीज़ हुआ है दही का और टमाटर का, तो इसे जो है हम सुखा लेंगे। इसे ढक के आपको जो है पकाना है 10 से 15 मिनट, एटलीस्ट 15 मिनट पकाना है ताकि आपके जो आलू है वो अच्छी तरीके से गल जाए। तो अभी इसमें पानी है तो इसे ढक के मैं और 10 मिनट पका लेती हूँ। 10 मिनट के बाद देखिए खोल के चेक कर रही हूँ। देखिए ऑयल जो है ऊपर ऊपर आ चुका है, यानी कि मसाले हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं। अब इसमें थोड़ा धनिया के पत्ते काट के डालेंगे, थोड़ा पुदीने के पत्ते काट के डालेंगे और इसे मिक्स करके जो है हम पाँच मिनट और पका लेंगे ताकि धनिया और पुदीना का जो फ्लेवर है वो अच्छे से पूरे मसाले में आ जाए। तो इसे अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट पका लेंगे और पाँच मिनट के बाद जो है गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। देखिए मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है, मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है और राइस भी जो है हमारी 80 परसेंट तक के गल चुकी है। देख सकते हो आप, ये हाथ से दबाने से जो टूट रही है राइस, यानी कि हमारी राइस जो है पक चुकी है अच्छे तरीके से। तो आधे राइस को मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में और आधे राइस जो है इसमें रहने दूँगी। देखिए आधे राइस जो है मैंने टोप में छोड़ दिया है। अब जो इसमें हमने मसाला बना के रखा था गोश्त का, वो मसाला डालेंगे और मसाला डाल के जो है अच्छे से फैला लेंगे चारों तरफ। अब उसमें जो मैंने प्लेट में राइस निकाला था वो राइस ऊपर से डालूँगी और एक राइस की एक लेयर लगा दूँगी।
राइस देखिए अच्छे से मैंने बिछा दिया है। उस पर मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर फूड कलर लिया है, ग्रीन कलर का आ, वो डालूँगी और ऑरेंज कलर भी लिया है साथ ही में, उसे भी डालूँगी सेंटर में। और अब जो हमने प्याज लाल करके रखा था ना, ब्राउन करके, वो प्याज ऊपर से डालेंगे और थोड़ा सा हम जो है ऊपर से इसमें ऑयल भी डाल देते हैं। देखिए थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने और अब हम क्या करेंगे, इसे दम पे रखेंगे। तो ढक्कन लगा के यहाँ इसे मैंने 10 मिनट जो है दम पे रखा है। लीजिए तैयार है हमारी ये बड़े की गोश्त की बिरयानी। आप देख सकते हो कितनी बेहतरीन जो है हमारी ये बिरयानी बनके तैयार हुई है। उम्मीद करूँगी आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी ज़रा भी पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।